हेलो एवरीवन, कैसे हो सब लोग आप? होपफुली आपका evolution सीरीज बहुत अच्छा चल रहा है और आप नोट्स बना रहे हैं। तो आज हम फिफ्थ लेक्चर लेकर आए हैं evolution का अपना। ये सीरीज़ आपको CSIR NET और GATE दोनों के अंदर बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहेगी। हम सारे टॉपिक्स दोनों एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से कवर करेंगे, तो हमें सेट एग्ज़ाम के लिए कुछ एक्स्ट्रा एफर्ट करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। सेट एग्ज़ाम इसके अंदर हो जाएगा अपना। और असिस्टेंट प्रोफेसर की एग्ज़ाम में जूलॉजी के अंदर जो evolution आता है वो भी आपका यहाँ से मैं कवर करवा दूंगा। तो कुल मिलाकर के चार आपके मेन एग्ज़ाम्स के लिए ये सीरीज़ है वो बहुत बेनिफिशियल है। आज का लेक्चर हमारा Lamarck के ऊपर बेस्ड है, तो हम Lamarck की बातें करेंगे इसके अंदर। चलिए मैं थोड़ा सा बता देता हूँ आपको कि आज हम क्या पढ़ने वाले हैं। सबसे पहले हम Lamarck के लाइफ के बारे में थोड़ा सा जानेंगे, क्योंकि किसी की लाइफ में ज़्यादा नहीं घुसना चाहिए, तो अब मैं थोड़ा सा आपको बताऊंगा। फिर उसके बाद में हम लेमार्कियन आइडियाज़ की बात करेंगे कि Lamarck ने आखिर क्या सोच के थ्योरी दी, Lamarck का थिंकिंग क्या था, क्या कहना चाह रहे थे वो, लोगों ने कैसे उसको गलत समझ लिया। और फिर हम नेक्स्ट लेक्चर में पढ़ेंगे नियो Lamarckism. नियो Lamarckism के अंदर लोगों ने Lamarck को सपोर्ट किया, उनकी थ्योरीज को सही करने की कोशिश करी, उनके आइडियाज को बेटर एक्सप्लेनेशन के साथ रिप्रेजेंट करने की कोशिश करी। तो आज के लेक्चर में हम Lamarck के बारे में पढ़ने वाले हैं, उनका यूज एंड डिसयूज का कॉन्सेप्ट क्या है, सॉफ्ट इनहेरिटेंस या एक्वायर्ड करेक्टर की इनहेरिटेंस क्या होती है, क्रिटिसिज्म्स हैं वो क्या क्या है Lamarck के, ये सारी चीज़ें हम आज डिस्कस करेंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं अब बिना किसी देरी के हमारे लेक्चर की, और हम पढ़ने वाले हैं सबसे पहले Lamarck की थोड़ी सी लाइफ जर्नी। देखिए <clears throat> मैं आपको पॉइंट्स में बता देता हूँ। Lamarck का नाम बहुत बड़ा है, जैसे साउथ इंडियंस के अंदर होता है ना, बहुत लंबे लंबे नाम होते हैं, वैसे Lamarck एक ऐसी फैमिली से बिलोंग करते थे जिस फैमिली के अंदर आर्मी का क्रेज बहुत था, और जिस जगह पर लोकेशन में थे ये, वहां का आप ऐसे मान लीजिए एक रूल सा ही था कि फैमिली का कम से कम एक मेंबर आर्मी में जाना चाहिए। Lamarck ने भी सात साल तक लड़ाई लड़ी है, किस्मत अच्छी थी, जिंदा लौट के आ गए। Lamarck के पिताजी भी आर्मी में थे। Lamarck के जो बड़े भाई हैं वो भी आर्मी में थे और उनकी डेथ हो गई थी एक युद्ध के दौरान। Lamarck का अपना जो पर्सनल इंटरेस्ट था वो सबसे पहले बॉटनी में था, और पांच साल तक इन्होंने एक हर्बेरियम के अंदर काम किया। लेकिन उसके बाद में ये जूलॉजी के प्रोफेसर बन गए और जूलॉजी के अंदर इन्होंने काफी काम किया था, काफी इनको जो है पहचान मिली है। Lamarck का बर्थ और डेथ कुछ इस तरीके से है।
Lamarck एक नेचुरलिस्ट थे, बायोलॉजिस्ट थे, एकेडमिक्स थे और सोल्जर थे। सात साल तक इन्होंने लड़ाई लड़ी है, बहुत ब्रेवरी वाले काम किए इन्होंने। जब इनके पिताजी की डेथ हो गई थी तो अपने लिए एक घोड़ा खरीद के लेके आए, उसके ऊपर घुड़सवारी करते थे और खुद को आर्मी के लिए ट्रेन करते थे। जैसे आजकल अपने यहाँ नहीं होता कि जिनको आर्मी में जाना होता है वो रनिंग करते हैं, एक्सरसाइज करते हैं, उसी हिसाब से ये अपने आप को प्रिपेयर कर रहे थे। फिर बाद में हुआ यूं कि जब आर्मी से रिटायर होकर के आए तो अब बॉटनी पढ़ने लग गए, हर्बेरियम में काम किया, फिर बाद में जूलॉजी के प्रोफेसर बन गए। लेमार्क की जब डेथ हुई थी तब इनकी फाइनेंशियल कंडीशन इतनी खराब थी कि इनको दफनाने के लिए भी पैसे नहीं थे, और इन्होंने, इनकी फैमिली मेंबर्स ने इनके जो किताबें थी, इनका जो काम था एकेडमिक्स का, उनकी नीलामी कर दी थी। लेमार्क को एकदम एक नॉर्मल सी कब्र के अंदर दफनाया गया था। पाँच साल तक वो उस कब्र के अंदर रहे और पाँच साल बाद उन्हें निकाला गया कब्र से। पाँच साल में तो बॉडी का काफ़ी डिकम्पोजिशन हो जाता है, बट पाँच साल बाद जब निकाला गया दूसरी जगह पर इनको दफनाया गया था। लेमार्क एक ऐसे इंसान थे जो दूसरों की हेल्प करने में बिलीव करते थे, मतलब कोई हेल्प मांगने आ रहा है तो उसकी हेल्प करने की पूरी पूरी कोशिश करते थे। इस तरीके के एक अच्छे टाइप के थे, पर इनके फ्रेंड्स बहुत कम थे। अब जितना ये काम करते थे उस काम के अनुसार इनका सर्कल छोटा सा था और उसके कारण फ्रेंड्स ज्यादा बनते नहीं थे इनके। खैर, लेमार्क का कुछ कंट्रीब्यूशन मैं आपको बता देता हूं। जैसे 1798 के अंदर एक रिसर्च पेपर इन्होंने पब्लिश किया और रिसर्च पेपर का नाम क्या था? Influence of the moon on the earth's atmosphere. Earth के एटमॉस्फेयर के ऊपर मून का क्या इन्फ्लुएंस है, ये इनका काम था, एक रिसर्च पेपर था 1798 के अंदर। नेक्स्ट देखिए, 1801 के अंदर इन्होंने एक किताब लिखी और किताब है सिस्टम डैश एन्यूमैक्स सेंस वर्टिब्रीज। इसका मतलब यह है क्लासिफिकेशन ऑफ इनवर्टिब्रेट्स। इस बुक के अंदर इनवर्टिब्रेट का क्लासिफिकेशन दिया इन्होंने, बहुत अच्छा काम था और बाद में ये बुक कई वॉल्यूम्स के अंदर आई थी।
देन नेक्स्ट 1809 इनकी सबसे फेमस किताब फिलोसफी जूलॉजी क्यू, जिसके अंदर इन्होंने इनहेरिटेंस ऑफ एक्वायर्ड करेक्टर की थ्योरी दी है, जिन्होंने इस किताब के अंदर अपना काम पब्लिश किया है। तो फिलोसफी जूलॉजी क्यू 1909 के अंदर। और आपको एक इंटरेस्टिंग बात बताऊं, सॉरी 19 बोल गया मैं, 1809। आपको एक इंटरेस्टिंग बात बताऊं, 1809 वो ईयर है जिसमें डार्विन पैदा हुए थे। तो जब लेमार्क अपना सारा काम कर कुरा के एक किताब में छाप चुके थे, उस साल तो डार्विन पैदा हुए थे। तो आप सोच लीजिए कि डार्विन कितने टाइम बाद आते हैं लेमार्क के। तो 1809। देन उसके बाद एक और पॉइंट, 1829 के अंदर लेमार्क द्वारा एवोल्यूशन की फर्स्ट थ्योरी दी गई। He was the first person to give a theory on evolution. बातें तो एवोल्यूशन के बारे में बहुत लोगों ने कर रखी है, पर एक थ्योरी जो है वो एवोल्यूशन की इन्होंने दे रखी है। तो ये चार पॉइंट्स आपको याद रखने हैं। 1798 मून का अर्थ के एटमॉस्फेयर पे क्या इफेक्ट है, 1801 जिसके अंदर इन्होंने क्लासिफिकेशन ऑफ इनवर्टिब्रेट दिया, अभी और कुछ चीजें मैं बताऊंगा आपको। देन 1809 इसके अंदर फिलोसफी जूलॉजी क्यों आती है, और उसके बाद में 1829 जिसके अंदर ये एक थ्योरी देते हैं एवोल्यूशन के ऊपर। ये तो हो गए चार पॉइंट्स। अब देखिए और बातें करते हैं। लेमार्क ने दो टर्म्स भी दे रखे हैं, invertebrates and Annelida, invertebrates and Annelida. उसके अलावा लेमार्क ने बायोलॉजी टर्म भी दिया, लेकिन लेमार्क के साथ ट्रेविरेनस नाम के भी थे एक इंसान। अब मैं आपको एक चीज बताता हूं, आप ज्यादातर किताब में पढ़ोगे ना तो आपको या तो ऐसा मिलेगा the term biology was given by Lamarck in 1802। ज्यादातर किताबों के अंदर आपको लेमार्क ने बायोलॉजी टर्म दिया है ऐसा मिलेगा। कुछ किताबों में आपको लेमार्क एंड ट्रेविरेनस दोनों का मिलेगा कि the term biology was coined by Lamarck and Treviranus. लेकिन मैं आपको एक फैक्ट बता देता हूं, लेमार्क से भी बहुत पहले इंडिपेंडेंटली बायोलॉजी टर्म है वो तीन लोगों ने दे रखा है इंडिपेंडेंटली। तो फिर अब ज्यादातर किताबों के अंदर लेमार्क का क्यों आता है? वो इसलिए आता है कि 1802 के अंदर Lamarck ने बायोलॉजी टर्म का सबसे ज्यादा यूज किया। इस टर्म को सबसे ज्यादा यूज करने वाले और पॉपुलराइज करने वाले व्यक्ति थे वो लेमार्क थे 1802 के अंदर। जबकि the term biology was also introduced independently by Thomas Beddoes 1799, Carl Friedrich Burdach in 1800 and Gottfried Reinhold Treviranus 1802। तो भाई बात ऐसी है कि आपको यदि एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से सवाल आए तो आप डेफिनेटली 1802 Lamarck and Treviranus option के ऊपर जाइएगा। ये ऑप्शन क्योंकि किताबों के अंदर लिखा हुआ होता है तो यही ऑप्शन आपको सही माना जाएगा, इसलिए आप इस ऑप्शन के साथ जा सकते हैं। क्लियर हुआ ये? लेमार्क ने इनवर्टिब्रेट्स टर्म दिया है और एनालिडा टर्म दिया है। कहा जाता है बायोलॉजी टर्म भी लेमार्क ने और ट्रेविरेनस ने मिलकर दिया है 1802 के अंदर। तो बाकी आपने पीछे की स्लाइड में देखा कुछ और इंपॉर्टेंट चीजें थी हमारे पास में। अब अपन आते हैं Lamarckism के ऊपर। Lamarckism मीन्स लेमार्क के आइडियाज, लेमार्क की थॉट, लेमार्क का काम, लेमार्क के पोस्टुलेट्स। तो लेमार्क ने क्या-क्या बातें कही हैं, ज्यादातर तो देखो आपको पता होगी शायद कि जैसे यूज एंड डिसयूज की बात कही थी, इनहेरिटेंस एक्वायर्ड कैरेक्टर्स का होता है, ये बात कही थी। इन्होंने कहा था कि एनवायरमेंटल नीड्स के कारण नया ऑर्गन है वो डेवलप होता है। इन्होंने कहा था कि बॉडी की साइज या बॉडी के जो ऑर्गन्स हैं उनकी साइज कंटिन्यूअसली नेचर के अंदर बढ़ती रहती है। ऐसी ऐसी बातें ये कर चुके हैं। तो हम Lamarckism को एक नए ढंग से पढ़ते हैं और जो सारी बातें हैं मैं आपको सब क्लियर कर दूंगा। यहाँ पे आपको Lamarckism एकदम इजी लगने लगेगा। चलिए शुरुआत करते हैं अपन Lamarckism में सबसे पहले पॉइंट की। Species change over time into new species by the process called transformism. Transformism का मतलब क्या है? लेमार्क ने कहा कि टाइम के साथ एक स्पीसीज दूसरी स्पीसीज में कन्वर्ट हो जाती है। ट्रांसफॉर्मिज्म का मतलब कन्वर्जन, यानी चीज वही रहती है बस वो नई बन गई है। Let me tell you one thing कि जैसे मान लीजिए मैं ये कहूं कि कोई मेरे पास में एक ऑब्जेक्ट है ए, ये पेन है। अब इस पेन के कितने करेक्टर्स हमें दिख रहे हैं वो हम एक कागज पे लिख लेते हैं। अब मैं इस पेन में मॉडिफिकेशन कर दूं, मॉडिफिकेशन इन द सेंस कि ये पेन यहां से थोड़ा थिक है तो इसको मैं पतला कर देता हूं, ये पेन यहां से थोड़ा सा थिन है इसको मोटा कर देता हूं, यहां से ये पॉइंटेड है इसको कोई और शेप दे देता हूं, इसका कलर ब्लैक है इसका कलर चेंज कर देते हैं। कुल मिलाकर के पेन का जो बेसिक मटेरियल है वो यही रहना चाहिए और आप इसके अंदर मॉडिफिकेशंस कर दो तो हम कहेंगे कि जो ए ऑब्जेक्ट था वही ऑब्जेक्ट बी बन गया है। ए ऑब्जेक्ट है वो अब बी बन चुका है, तो इसका मतलब फिर वो ए तो रहा नहीं। इसे कहते हैं ट्रांसफॉर्मिज्म। लेमार्क को यही बात समझ में आई कि नेचर के अंदर स्पीसीज के जो मेंबर्स होते हैं वो एनवायरमेंटल फोर्स के कारण, अपनी इंटरनल विल पावर के कारण, नई रिक्वायरमेंट के कारण मॉडिफाई होते जाते हैं। और एक समय ऐसा आता है कि इतने मॉडिफिकेशन हो जाते हैं कि वो ऑर्गेनिज्म से चेंज हो जाते हैं। इसे कहते हैं transformism. Transformism simply means conversion. जब एक स्पीसीज दूसरी स्पीसीज में कन्वर्ट हो जाती है, बदल जाती है, इसे कहते हैं ट्रांसफॉर्मिज्म। तो लेमार्क का एक मेन पॉइंट यही था। अब मैं आपको एक डायग्राम दिखाने वाला हूं और उस डायग्राम से हमें बहुत सारी बातें समझ में आने वाली है। ये Lamarckism है, यानी लेमार्क के अकॉर्डिंग इवोल्यूशन है। क्या कहना चाहते हैं ये लेमार्क? कहते हैं कि नेचर के अंदर जितनी भी स्पीसीज है, से species one, species two, species three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, let's say ये इतनी सारी स्पीसीज है। ये स्पीसीज टाइम के साथ कॉम्प्लेक्स होती जाती है। देखिए आप इस डायरेक्शन के अंदर कॉम्प्लेक्स होती जाती है और एक समय ऐसा आएगा कि ये बहुत ज्यादा कॉम्प्लेक्स हो जाएगी और कॉम्प्लेक्स होने के साथ साथ अब नई स्पीसीज बन जाएगी। लेट से जो स्पीसीज वन थी वो अब स्पीसीज पी बन गई है, जो स्पीसीज टू थी वो स्पीसीज क्यू बन गई है, जो स्पीसीज थ्री थी वो स्पीसीज आर बन गई है, फिर अगली S, T, U, V, W, X, Y, Z, let's say ये स्पीसीज अभी इवॉल्व हुई है तो ये तो वैसी की वैसी है।
इस ग्राफ से हमें बहुत सारी चीजें समझ में आ रही है, बहुत ज्यादा इंफॉर्मेशन छिपी हुई है इस ग्राफ के अंदर। मैं आपको एक एक करके चीजें बताता हूं। जैसे इस ग्राफ के अकॉर्डिंग एक तो जितनी भी स्पीसीज हैं उन सबका सेपरेट इवोल्यूशन हुआ है। तो लेमार्क है वो सेपरेट क्रिएशन के अंदर बिलीव करते हैं, सेपरेट क्रिएशन। लेमार्क ने यह कहा कि भाई जितनी भी स्पीसीज है उन सबका अपना अपना इंडिपेंडेंट एवोल्यूशन हुआ है। तो जो रेड कलर से आपको डॉट्स दिखाई दे रहे हैं इसके अंदर, वो सारे के सारे स्पीसीज हैं। अब ऐसा यदि हम माने, इस ग्राफ को सही माने, तो इसका मतलब ये हुआ कि जो रेड डॉट्स हैं उनके पीछे तो कोई और डॉट्स नहीं है। तो लेमार्क जो है वो स्पॉन्टेनियस क्रिएशन में और बिलीव करते हैं, स्पॉन्टेनियस क्रिएशन, यानी लेमार्क के अकॉर्डिंग स्पीसीज का इवोल्यूशन है वो अचानक से हो जाता है। अब अचानक से कैसे होगा? नॉन लिविंग मैटर से। तो लेमार्क एबायोजेनेसिस में भी बिलीव करते हैं, आपके सामने है। उसके बाद में लेमार्क ये भी मान रहे हैं इस ग्राफ के अकॉर्डिंग कि किसी भी लीनिएज में, लीनिएज का मतलब एक स्पीसीज का आगे जब टाइम के साथ में जो एवोल्यूशन होता है उसे लीनिएज बोलते हैं। लेमार्क ये मानते हैं कि भाई किसी भी स्पीसीज में कोई भी डाइवर्सिफिकेशन नहीं होगा, यानी कि कोई भी ब्रांच नहीं बनेगी। डार्विन का जब हम पढ़ेंगे तब मैं आपको बताऊंगा कि किस प्रकार डाइवर्सिफिकेशन हो जाता है, ब्रांचेज निकलने लगती हैं एंड देन नई स्पीसीज बनती है। लेकिन लेमार्क के अकॉर्डिंग तो किसी भी लाइन में कोई साइड में ब्रांच नहीं है ना, सीधे सीधे सारे के सारे। ये जो बिना ब्रांचिंग के एवोल्यूशन होता है इसको कहते हैं transformism. Evolution without branching is known as transformism और ऑर्थोजेनेसिस। ऑर्थोजेनेसिस, इसको ऑर्थोजेनेसिस भी कहते हैं। और क्या-क्या समझ में आ रहा है? मुझे एक चीज ये भी समझ में आ रही है, यदि मैं इस ग्राफ को मैथमेटिकली पढ़ूं तो, कि जैसे जैसे टाइम बढ़ रहा है कॉम्प्लेक्सिटी बढ़ती जा रही है, बढ़ती जा रही है। इसका मतलब यहां तो कोई एंड ही नहीं है। मैं इस ग्राफ को और एक्स एक्सिस को लंबा कर दूं तो मुझे तो वाई एक्सिस और बढ़ानी पड़ेगी। So there is no end of lineage.
No end of lineage. किसी भी लीनिएज का कोई एंड ही नहीं है, एंडलेस है, हमेशा चलता रहेगा। अच्छा, मुझे एक चीज और बताओ कि यहां पर टोटल नंबर ऑफ स्पीसीज कितनी है एक्स एक्सिस के ऊपर? काउंट करोगे तो पता चलेगा 12 है। और आप ये देखो अब कितनी है, P Q R S T U V W X Y Z, अभी भी 12 है। इसका मतलब ये है कि नेचर में बायोडाइवर्सिटी इंक्रीज नहीं होती है, नो बायोडाइवर्सिटी इंक्रीज, बायोडाइवर्सिटी इंक्रीज ही नहीं होती है। जितनी स्पीसीज पहले थी बिना ब्रांचिंग के, बिना एंड हुए, वही स्पीसीज कॉम्प्लेक्स होके दूसरी स्पीसीज बन जाएगी। तो बायोडाइवर्सिटी कहां इंक्रीज हुई, सोचो आप। इसलिए लेमार्क के अकॉर्डिंग नेचर के अंदर बायोडाइवर्सिटी है वो भी उतनी की उतनी ही रहती है। सो, ये है ट्रांसफॉर्मिज्म के बारे में या इस ग्राफ के बारे में। देख लीजिए, आपको एक एक पॉइंट क्लियर होना चाहिए ताकि जब एग्जाम के अंदर कोई भी क्वेश्चन आए तो आप उस पर अपना दिमाग लगा सको। इस ग्राफ के अकॉर्डिंग सेपरेट क्रिएशन होती है, स्पॉन्टेनियस क्रिएशन होती है, एबायोजेनेसिस होती है, विदाउट ब्रांचिंग एवोल्यूशन होता है, इसे ट्रांसफॉर्मिज्म कहते हैं, इसी को ऑर्थोजेनेसिस कहते हैं। यहाँ पे किसी भी लीनिएज का कोई एंड नहीं होता है, यहाँ बायोडाइवर्सिटी बढ़ती नहीं है। लेकिन लेमार्क ये तो जरूर जरूर मानते हैं कि यहां पर कॉम्प्लेक्सिटी आती है, ऑर्गेनिजम्स और ज्यादा कॉम्प्लेक्स होते चले जाते हैं, ऑर्गेनिजम्स और ज्यादा अडप्ट होते चले जाते हैं। तो ये भी एक बड़ी बात है। चलिए अब हम आगे चलते हैं और इस थ्योरी का या लेमार्क के जो पॉइंट्स हैं एक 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 करके सारे पढ़ लेते हैं। जैसे कि पहला पॉइंट मैंने आपको बताया, life has originated many times, बार बार इवोल्व हुई है। क्यों? क्योंकि सबका सेपरेट क्रिएशन हुआ है ना, बाय स्पॉन्टेनियस जनरेशन, अचानक जनरेशन हुआ है from non living matter, starting at the bottom of the chain of being. Bottom of the chain का मतलब सबसे स्टार्ट से। ओरिजिनेटेड मैनी टाइम्स क्यों? रीजन आएगा ड्यू टू सेपरेट क्रिएशन।
सेपरेट क्रिएशन है सबका, इसलिए लाइफ को बार-बार इवॉल्व होना पड़ा। यदि एक बार में कोई एंसेस्टर इवॉल्व हो जाते, उसके बाद में चलता रहता, तो एक ही स्पीसीज से काम चल जाता, पर सबका सेपरेट ओरिजिन है, ठीक है, इनका थॉट था। Next point, in nervous fluid act within each species, he said, causing it to progress up the chain. अब मैं आपको ये चीज बताता हूं, नई चीज आई अपने पास में। Lamarck ने कहा कि हर ऑर्गेनिज्म के अंदर एक नर्वस फ्लूइड होता है। देखा जाए तो ये क्या है नहीं पता, नर्वस फ्लूइड क्या है क्लियर नहीं है, लेकिन यदि आप इसको कंपेयर करो तो आप इसे मान सकते हो कोई internal vital force. Internal vital force मतलब बॉडी के अंदर कुछ तो ऐसे फोर्स होता है, वाइटल फोर्स, जरूरी फोर्स होता है, बॉडी के अंदर कुछ तो एक मैकेनिज्म होती है, वो मैकेनिज्म ऑर्गेनिज्म को कॉम्प्लेक्स बनाती है। अब कॉम्प्लेक्स कैसे बनाएगी कि जैसे ऑर्गेनिज्म को कोई नए एनवायरनमेंट में नई जरूरत होगी कि मेरी बॉडी में तो ये ऑर्गन होना चाहिए, तो इंटरनली एक नर्वस फ्लूइड है वो काम करेगा और समय के साथ उस ऑर्गेनिज्म में वो ऑर्गन डेवलप हो जाएगा। यानी कि ये कोई एक टाइप की इंटरनल विल पावर है, इच्छा शक्ति, कि मेरी बॉडी के अंदर ऐसा कुछ हो जाना चाहिए और वो हो जाता है। ये नर्वस फ्लूइड का कॉन्सेप्ट है। आप नर्वस फ्लूइड को इंटरनल वाइटल फोर्स मानो एक बार, या विल पावर मानो, तो आपको पूरा पैराग्राफ लाइन समझ में आ जाएगी। इसी लाइन को मैं एक बार से विल पावर या इंटरनल वाइटल फोर्स के पॉइंट ऑफ व्यू से समझाता हूं, देखना कितना इजी लगेगा। An internal vital force acts within the species, he said, causing it to progress up the chain. यानी ऊपर जो चेन जा रही है ना, कॉम्प्लेक्स होता जा रहा है ऑर्गेनिज्म, वो कॉम्प्लेक्स बनाने का काम किसका है? इस नर्वस फ्लूइड का है, इंटरनल विल का है। जरूरत पड़ेगी ऑर्गेनिज्म विल करेगा कि नहीं मेरी बॉडी के अंदर ऐसा चेंज आना चाहिए, और वो चेंज आ जाएगा। Then next point, species originated at different time. क्योंकि सबका सेपरेट क्रिएशन है तो सारी की सारी स्पीसीज एक ही दिन एक ही समय तो इवॉल्व नहीं हुई है, ऐसा तो नहीं माना था Lamarck ने। सबका अलग-अलग टाइम पर इवोल्यूशन हुआ है।
तो जैसे मानो कि कोई स्पीसीज 10 साल पहले इवोल्व हुई और कोई स्पीसीज आज इवोल्व हो रही है, तो वो जो 10 साल पहले इवोल्व हुई थी उसने तो इन 10 सालों में कई करेक्टर एक्वायर कर लिए, तो वो स्पीसीज तो आज वाली स्पीसीज के कंपैरिजन में ज्यादा कॉम्प्लेक्स है। लेमार्क ने इस बात को भी माना। लेमार्क ने माना कि जो ऑर्गेनिजम्स होते हैं उनकी एक हायरार्की होती है, सिंपल, फिर उससे कॉम्प्लेक्स, फिर इससे कॉम्प्लेक्स, फिर इससे कॉम्प्लेक्स। तो लेमार्क के अकॉर्डिंग जो ऑर्गेनिजम्स होंगे, स्पीसीज होगी, वो सिंपल फॉर्म से लेकर के कॉम्प्लेक्स फॉर्म की तरफ होगी। अब ये सिंपल फॉर्म कौन सी होगी? जो अभी अभी बनी है, न्यूली इवॉल्व्ड, और जो कॉम्प्लेक्स है उसने काफी समय तक स्ट्रगल कर लिया है, काफी समय तक एनवायरनमेंट के अंदर वो रह चुकी है, उसने कई करेक्टर्स एक्वायर कर लिए हैं, तो वो स्पीसीज ज्यादा कॉम्प्लेक्स हो गई। तो ये है ओल्ड स्पीसीज और ये न्यूली इवॉल्व्ड स्पीसीज। तीनों पॉइंट समझ में आ गए आपको। वही जो ग्राफ मैंने दिखाया था उस ग्राफ के ऊपर बेस्ड है। हर स्पीसीज का सेपरेट क्रिएशन है, हर स्पीसीज का स्पॉन्टेनियस क्रिएशन है। स्पॉन्टेनियस क्रिएशन है तो फिर एबायोजेनेसिस हो गई। कोई भी नॉन लिविंग मैटर है उससे स्पीसीज बनती है, बॉटम ऑफ द चेन रहती है, मतलब एकदम सिंपल रहती है। फिर इंटरनल वाइटल फोर्स या विल पावर या नर्वस फ्लूइड है वो एक्ट करता है जब जब उस ऑर्गेनिज्म को किसी चीज की जरूरत पड़ती है, किसी चीज की इन द सेंस किसी करेक्टर की जरूरत पड़ती है, तो उस इंटरनल फोर्स की वजह से या नर्वस फ्लूइड की वजह से वो ऑर्गेनिज्म और ज्यादा कॉम्प्लेक्स होता चला जाता है, और इससे एक स्पीसीज है वो नई स्पीसीज में कन्वर्ट हो सकती है। नेक्स्ट देखो, इतनी बातें हो गई हमारे पास में regarding 3 points. Next point, lineage in his system did not branch and did not go extinct. मैंने बोला ना टाइम बढ़ाएंगे तो कॉम्प्लेक्सिटी बढ़ेगी, लीनियर रिलेशनशिप है इनके थ्योरी के अंदर। जो होता है कि नहीं होता है वो तो भगवान जाने, मतलब नहीं होता, ऑब्वियस सी बात है, पर इनके अकॉर्डिंग, इनकी थॉट के अकॉर्डिंग ना तो कभी ब्रांचिंग होती है ना ही कोई स्पीसीज एक्सटिंक्ट होती है, वो एंडलेस है, एक ही स्पीसीज दूसरी में बदल जाती है बस। तो जो हम ये कह रहे हैं कि lineage in his system did not branch, मैं इतने पॉइंट को ऑर्थोजेनेसिस बोल सकता हूं।
Orthogenesis. Orthogenesis means evolution without branching. Evolution without branching, बिना ब्रांचिंग के evolution, इसे हम कहते हैं ऑर्थोजेनेसिस। तो इनका मानना था, ये जो था सो था। Then next देखिए, each lineage that descends from one of these origins become more complex. हमने ग्राफ में यही तो कहा था कि एक तरफ जब टाइम बढ़ता है, आपको ये ग्राफ बनाने की जरूरत नहीं दोबारा, दूसरी तरफ कॉम्प्लेक्सिटी बढ़ती है। तो विथ टाइम या डिसेंट्स करती है जब स्पीसीज, तो ज्यादा से ज्यादा कॉम्प्लेक्स हो जाती है। आप ये वाली कॉम्प्लेक्सिटी देखिए और आप ये वाली कॉम्प्लेक्सिटी देखिए, ये इनका एक और पॉइंट हो गया। फिर उसके बाद में एक और पॉइंट लेते हैं। Thus organisms range from recently originated simple form of the life to more complex form. यहां पे जो होगा वो सिंपल होगा और यहां पे जो होगा वो मोर कॉम्प्लेक्स होगा। तो ऑर्गेनिजम्स नेचर के अंदर इसी प्रकार से इवॉल्व होते हैं या इसी प्रकार रहते हैं, सिंपल से कॉम्प्लेक्स बनते जाते हैं, बनते जाते हैं। ये है Lamarck के कुछ पॉइंट्स जो वो सोच रहे थे। अब Lamarck ने एक टू फैक्टर थ्योरी दे रखी है, या Lamarck ने ये कहा कि दो टाइप के फोर्स होते हैं, दो टाइप की मैकेनिज्म होती है, उन मैकेनिज्म के कारण कॉम्प्लेक्सिटी आती है। बहुत सिंपल है, बहुत इंपॉर्टेंट है अपकमिंग एग्जाम्स के लिए। आप जितना इसको ध्यान से पढ़ लेंगे, सीख लेंगे, उतना आपके लिए बेनिफिशियल रहेगा। तो Lamarck की जो टू फैक्टर थ्योरी है, यानी कि मैंने कहा टू फैक्टर का मतलब हो गया यहां पे दो टाइप के forces, there are two types of forces, दो फोर्सेस हैं और ये दोनों फोर्सेस हैं वो कैसे काम करते हैं, ये सिंपल सा आप रिप्रेजेंटेशन देखिए, आपको समझ में यहां से थोड़ा सा कम आएगा, मैं समझाऊंगा तब समझ में आएगा। सबसे पहले देखो, एक एनिमल है इन्फ्यूसोरिया, सबसे नीचे इन्फ्यूसोरिया, ठीक है। उसके बाद जेलीफिश आती है, फिर वॉर्म्स आते हैं, फिर इंसेक्ट्स आते हैं, फिर मोलस्क आते हैं, फिर वर्टिब्रेट्स आते हैं। क्लियर? वर्टिब्रेट्स तो एक फाइला है, मतलब एक फाइलम है, मतलब ये तो बहुत बड़ा ग्रुप है वर्टिब्रेट्स में, तो सोचो कौन कौन आ जाता है, सब आ जाते हैं ना, एनिमल्स कितने सारे आते हैं। और इन्फ्यूसोरिया एक इंडिविजुअल है, यानी कि एक अकेला सिंगल ऑर्गेनिज्म है। तो समय के साथ सिंगल ऑर्गेनिज्म से लेके ग्रुप ऑफ ऑर्गेनिजम्स तक कैसे डेवलप होता है, उसके पीछे Lamarck के अकॉर्डिंग दो फोर्स काम करते हैं, इसे कहते हैं टू फैक्टर थ्योरी। क्या कहना चाहते हैं ये according to two factor theory? पहला फैक्टर कॉम्प्लेक्सिफाइंग फोर्स। नेचर में एक कॉम्प्लेक्सिफाइंग फोर्स लगता है और उस कॉम्प्लेक्सिफाइंग फोर्स से क्या होगा, बॉडी के जो प्लान्स हैं वो ज्यादा कॉम्प्लेक्स होते जाएंगे, बॉडी प्लान्स ज्यादा कॉम्प्लेक्स होते जाएंगे। अब आप समझ नहीं पा रहे होंगे कि बॉडी प्लान्स का क्या मतलब है। जैसे सपोज करिए कि एक स्नैक है और लेट सपोज कि ये इस तरीके का है, ये स्नैक है कोई, मान लेना कि ये स्नैक ही है, ठीक है, ऐसा भी लगे ये, पर आपको ये मानना है ये स्नैक है। इसकी बॉडी प्लान देखो आप, गोल सा होता है, है ना, लंबा सा गोल सा है ये। अब यदि इसी स्नैक के अंदर इधर लिम्स डेवलप हो जाए इस तरीके से, तो अब इसका बॉडी प्लान अब देखो, अभी भी इसकी बॉडी गोल है, है ना, गोल गोल सी है। इसकी बॉडी थोड़ी सी और इवॉल्व हो जाए, लार्ज हो जाए, चपटी हो जाए, अलग शेप की हो जाए, तो इसे हम कहते हैं बॉडी प्लान्स के अंदर चेंज आना। और जितनी ज्यादा बॉडी के प्लान्स चेंज होंगे उतनी बॉडी ज्यादा कॉम्प्लेक्स होगी। जैसे ये सिंपल पेन है, आप इस पेन को ऐसे सीधे काटोगे ये दो पार्ट्स में डिवाइड हो जाएगा, बस इस बट इस पेन के अंदर कोई एक ऑर्गन यहां से निकल जाए, कोई एक यहां से निकल जाए, कोई यहां निकल जाए, कोई यहां निकल जाए, ये जैसे लंबा ना होकर चपटा हो जाए, छोटा हो जाए, तो इसका बॉडी प्लान कितना ज्यादा कॉम्प्लेक्स हो गया। जितने ज्यादा बॉडी में प्लान्स बनेंगे उतनी बॉडी कॉम्प्लेक्स होगी, और जितनी बॉडी कॉम्प्लेक्स होगी उतना ज्यादा डाइवर्सिटी बनती जाएगी। ये है कॉम्प्लेक्सिफाइंग फोर्स। अभी मैं आपको आगे इसकी लैंग्वेज भी दिखाऊंगा कि कैसे क्या होता है। इनके अकॉर्डिंग, Lamarck के अकॉर्डिंग जो दूसरा फोर्स है वो अडप्टिव फोर्स है। अडप्टिव फोर्स का मतलब क्या है? अडप्टिव फोर्स का मतलब है कि एक स्पीसीज है, अकॉर्डिंग टू Lamarck एक सिंपल स्पीसीज है, लेट्स से जिराफ है।
वो जिराफ अपने लाइफ में जब डिफरेंट टाइप के एनवायरमेंट्स फेस करता है, जब वो जिराफ डिफरेंट टाइप के रिक्वायरमेंट्स फील करता है कि मुझे तो अब अपनी नेक स्ट्रेच करने की जरूरत है वरना मैं तो मर जाऊंगा, तो ऐसे में एक अडप्टिव फोर्स लगता है, चाहे वो आप उसे इंटरनल फोर्स बोल दो, नर्वस फ्लूइड बोल दो, या आप उसको विल पावर बोल दो, कुछ भी बोल दो, उसके कारण एक स्पीसीज है उसके अंदर वेरिएशंस आ जाते हैं, वो अडप्ट हो जाती है एनवायरमेंट के अकॉर्डिंग। इससे स्पीसीज लेवल पे डाइवर्सिटी बढ़ेगी। क्यों? क्योंकि जिराफ को गर्दन लंबी करने की जरूरत पड़ेगी, बत्तख है, डक है, उनको अपने पैर्स के बीच में वेब्ड, अ, जो लेग्स है वो बनाने की जरूरत पड़ेगी, किसी को कुछ जरूरत पड़ेगी, किसी को कुछ जरूरत पड़ेगी। अलग-अलग स्पीसीज को अलग-अलग रिक्वायरमेंट होगी तो स्पीसीज की डाइवर्सिटी बढ़ेगी। और जब बॉडी प्लान्स बढ़ेंगे तो बॉडी की कॉम्प्लेक्सिटी बढ़ेगी। तो फाइला का इवोल्यूशन कैसे होता है? कॉम्प्लेक्सिटी फोर्स से। डाइवर्सिटी कैसे बढ़ती है? अडप्टिव फोर्स से। तो ये Lamarck की टू फैक्टर थ्योरी है। दो टाइप के फोर्स काम करते हैं, चलिए देख लेते हैं एक एक करके। सबसे पहला है कॉम्प्लेक्सिफाइंग फोर्स। कॉम्प्लेक्सिफाइंग फोर्स क्या कहता है? It derives animal body plans towards higher level. Complexifying force animals की जो बॉडी प्लान्स है उसको हायर लेवल की तरफ लेके जाता है। ऑर्थोजेनेसिस विदाउट ब्रांचिंग, ऐसी वाली line. Creating a ladder of phyla, phyla की लैडर बन जाएगी, सबसे नीचे सिंपल, फिर कॉम्प्लेक्स, फिर कॉम्प्लेक्स, फिर कॉम्प्लेक्स, फिर और कॉम्प्लेक्स। ये कॉम्प्लेक्सिफाइंग फोर्स है। तो आप ऐसे समझ जाइए कि कॉम्प्लेक्सिफाइंग का मतलब नीचे से ऊपर जाओगे तो कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिजम्स बन जाएंगे। तो ये तो हो गया फाइला वाला क्लासिफिकेशन हायरार्की। और जो दूसरे टाइप का फोर्स है वो है एक अडप्टिव फोर्स। अडप्टिव फोर्स जैसे मैंने बोला कि जब एक ऑर्गेनिज्म को अपनी लाइफ के दौरान कुछ रिक्वायरमेंट्स होती है कि भाई उसे लगता है कि अब मेरे अंदर ये ऑर्गन बन जाना चाहिए, अब मेरे अंदर ये प्रोसेस चल जानी चाहिए, तो उस दौरान उसकी बॉडी के अंदर है वो डिफरेंट टाइप के करेक्टर्स आते हैं। अडप्टिव फोर्स बोलते हैं उसको। जैसे देखो, इट कॉजेज एनिमल्स, यह एनिमल्स को बनाता है with a given body plan to adapt to circumstances. जैसी भी उसकी बॉडी है उसके साथ उस ऑर्गेनिज्म को वो एनवायरमेंट के अकॉर्डिंग अडप्ट बनाता है। अब इसके पीछे यूज एंड डिसयूज काम कर सकता है, इसके पीछे इनहेरिटेंस ऑफ एक्वायर्ड कैरेक्टर काम कर सकती है, इससे creating a diversity of species, different species में डाइवर्सिटी बढ़ेगी एंड जेनेरा लेवल के ऊपर भी बढ़ेगी। अब एक लाइन इंपॉर्टेंट है जो मैंने बोल्ड कर रखी है, Lamarckism is the name now widely used for the adaptive force. Adaptive force के लिए Lamarckism एक इंपॉर्टेंट अब टर्म है जो इस्तेमाल होने लग गया है। फिर एक नोट डाल के बात लिखनी है अपने को, क्या लिखनी है कि लेमार्क ने यह बिलीव किया कि evolution गोल डायरेक्टेड होता है और परफेक्शंस की तरफ बढ़ता है। इसका मतलब क्या होता है, जैसे सपोज करो कि आपने, आपको कुछ एक चीज बनानी है, खाने की डिश बनानी है, आप कहीं पर रेस्टोरेंट में खा के आए और आपको लगा कि नहीं अब तो मैं घर पे भी ये सेम टू सेम डिश बनाऊंगा। तो आपके दिमाग में गोल सेट है कि आपको क्या करना है, आप उसी गोल के अकॉर्डिंग बेस्ट से बेस्ट चीजें कलेक्ट करते हो और एक परफेक्ट डिश बनाने की कोशिश करते हो। आपके दिमाग में, या मान लो कोई एक मोबाइल बनाने वाली कंपनी है, उस मोबाइल बनाने वाली कंपनी के दिमाग में ये सेट है कि मुझे तो एक बहुत अच्छा कैमरे वाला, बहुत अच्छी बैटरी लाइफ वाला, एक बहुत अच्छा मोबाइल फोन बनाना है। तो वो कंपनी क्या करेगी, जो भी परफेक्ट से परफेक्ट इक्विपमेंट्स होंगे उनका यूज करेगी और वो एक परफेक्ट मोबाइल फोन बनाने की कोशिश करेगी। सिमिलरली लेमार्क ने यह माना कि नेचर के अंदर जो इवोल्यूशन है वो गोल डायरेक्टेड है, मतलब नेचर को यह पता है कि मुझे 100 साल बाद में इस तरीके के ऑर्गेनिजम्स की जरूरत पड़ेगी, तो वो आज से ही ऑर्गेनिज्म को उसी डायरेक्शन के अंदर शेप दे रही है। नेचर ये मान रही है कि भाई 200 साल 500 साल बाद में टेम्परेचर बहुत ज्यादा बढ़ जाएगा, तो आज से ही ऐसे ऑर्गेनिज्म बनाओ जो हाई टेम्परेचर के लिए सूटेबल हो। इसे कहते हैं गोल डायरेक्टेड एवोल्यूशन, जो नहीं होता है बट लेमार्क ने कहा है। तो गोल डायरेक्टेड एवोल्यूशन किस तरफ लीड करेगा, किस तरफ बढ़ेगा, ये बढ़ेगा टुवर्ड्स परफेक्शंस, ये ऑर्गेनिजम्स को परफेक्ट बनाने की कोशिश करेगा। तो <clears throat> ये है लेमार्क की Two factor theory. अब उसके बाद हम बात करते हैं Lamarck के चार इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की, जिसके बेसिस पे Lamarckism बनाया गया। 1800 से लेकर के 1830 तक Lamarck ने चार पॉइंट्स हैं वो डेवलप किए, जिनको फोर लॉज कहते हैं। हालांकि Lamarck ने इनिशियली दो रूल्स दिए थे, एवोल्यूशन कैसे होता है उसको डिस्क्राइब करने के लिए Lamarck ने स्टार्टिंग के अंदर दो नियम दिए थे, वो भी पढ़ेंगे अपन। पहले एक बार ये चार पॉइंट्स क्या हैं वो क्लियर करते हैं। सबसे पहला पॉइंट ये है कि Lamarck के अकॉर्डिंग जो बॉडी है उसका वॉल्यूम टाइम के साथ बढ़ता जाता है, बॉडी साइज इंक्रीज होती जाती है। जैसे अपन एक एग्जाम्पल ले सकते हैं इस पॉइंट के फेवर में, पुराने टाइम में स्मॉल साइज के या स्मॉल बॉडी साइज के हॉर्सेस होते थे, और आज के टाइम में ये ओल्ड टाइम की बात हो रही है और ये आज के टाइम की बात हो रही है। आज जो घोड़े होते हैं लार्ज बॉडी साइज के होते हैं। Lamarck ने ये चीज को नोटिस किया, इसका क्रिटिसिज्म भी है, लास्ट में देखेंगे अपन। Lamarck ने ये चीज को नोटिस किया कि टाइम के साथ साथ बॉडी के जो ऑर्गन्स है उनका वॉल्यूम बढ़ता है, तो कुल मिला के ये कहें कि बॉडी साइज बढ़ती है। ये है इनका पहला रूल। लेकिन जब कभी भी आप थ्योरी में पढ़ोगे या आपको अगर ये एग्जाम में मिलेगा तो यही लैंग्वेज मिलेगी जो आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रही है, इसलिए मैं आपको ये लैंग्वेज भी क्लियर कर देता हूं। याद रखने के हिसाब से आप इतना सा याद रखिए, with time body size increases, time के साथ बॉडी साइज इंक्रीज होती है। तो क्या कहना चाहता है कि life by its own force, own force का मतलब वही हो गया internal vital force, nervous fluid या will power, tends to increase the volume of all organs. Life अपने खुद के फोर्स के कारण सारे ऑर्गन्स हैं उनका वॉल्यूम बढ़ाने की कैपेसिटी रखती है या उनका वॉल्यूम बढ़ाती है। Possess the force of life and the force of life extends the dimension of those parts up to an extent that those parts bring to themselves. और ये जो लाइफ का फोर्स है ना, इंटरनल पावर, वो ऑर्गन्स को अप टू ए मार्क, एक लेवल तक बहुत ज्यादा एक्सटेंड कर देता है, डायमेंशन उसकी बढ़ा देता है। तो कुल मिलाकर के बॉडी की साइज बढ़ती है टाइम के साथ, ये बात कहना चाहते हैं Lamarck. ये है इनका पहला सिंपल कॉन्सेप्ट। दूसरा कॉन्सेप्ट, दूसरा पॉइंट है environmental fluctuations and new need. इसी के अंदर सारा कुछ आ गया है कि एनवायरमेंट जब चेंज होता है तो नई रिक्वायरमेंट आती है, नई रिक्वायरमेंट आती है तो ऑर्गेनिज्म है वो इंटरनल वाइटल फोर्स से नया करेक्टर डेवलप करता है। ये है environmental fluctuations and new needs. इसका मतलब environment is responsible for creating a new organ और ए न्यू कैरेक्टरिस्टिक। अब इसकी लैंग्वेज पढ़ लेते हैं क्या कहना चाहता है। Production of a new organ in an animal body, यहां तक की लाइन में इतना ही काम का है कि नया ऑर्गन का production results from a new requirement arising, एक नई रिक्वायरमेंट जो अभी अराइज हुई है उसका रिजल्ट होता है एक organ, and which continues to make itself felt. इसका मतलब हुआ कि जो रिक्वायरमेंट ऑर्गेनिज्म को हमेशा फील हो रही है कि भाई मुझे ये ऑर्गन चाहिए, मुझे ये ऑर्गन बनाना है, अब ये ऑर्गन बन जाना चाहिए, उसको खुद को फील होता है। And a new movement which that requirement gives birth to, जिसको एक रिक्वायरमेंट बर्थ देती है कि ये ऑर्गन अब बन गया है, एंड इट अपकीप और मेंटेनेंस। तो ये हुआ हमारे पास में एनवायरमेंटल फ्लक्चुएशन के बारे में, नया एनवायरमेंट, नई नीड, नई नीड से नया ऑर्गन। सिंपल रिप्रेजेंट कर सकते हैं अपन इसको, new environment means new need, new need means new organ. तो ये हुआ Lamarck का दूसरा पॉइंट। अब तीसरे पॉइंट के ऊपर आते हैं, यूज एंड डिसयूज का कॉन्सेप्ट है ये। ये कहता है कि the development of organs and their ability are constantly a result of use of those organs. जो ऑर्गन ज्यादा यूज होगा वो ऑर्गन उतना बड़ा और उतना कॉम्प्लेक्स बनेगा, जो ऑर्गन कम यूज होगा वो ऑर्गन उतना ही कमजोर हो जाएगा, फिर धीरे-धीरे समय के साथ बॉडी से गायब हो जाएगा। इसको हम ऐसे रिप्रेजेंट कर सकते हैं, मोर यूज, ज्यादा यूज होता है, it means larger and complex organ, और जब लेस यूज होता है तो स्मॉलर, वीकन एंड डिसअपियर, ये ऑर्गन के साथ हो जाता है। नहीं यूज होगा तो धीरे धीरे वीक हो जाएगा, गायब हो जाएगा बॉडी से। इसके भी क्रिटिसिज्म दिए गए हैं। खैर, अब उसके बाद में इस पॉइंट पर एग्जाम्पल ले सकते हैं अपन, जैसे केव एनिमल्स हैं, ऐसे एनिमल्स जो गुफा में रहते हैं, ऐसे एनिमल्स जो अंधेरे में रहते हैं। गुफा के अंदर अंधेरा रहता है। अब अंधेरे के अंदर आंखों से देखने का कोई मतलब दिखेगा नहीं कुछ, तो आंखों का यूज कम हो जाएगा। आंखों का यूज कम हो जाएगा तो इनको अब डार्क के अंदर दिखाई नहीं देगा, विजन पावर लॉस्ट हो जाती है। फिर वो बॉडी के अंदर कुछ और सेंसरी सिस्टम डेवलप होता है, उस सेंसरी सिस्टम से कुछ नया सेंसरी सिस्टम डेवलप होता है, उससे वो सेंस करते हैं चीजों को। तो जितना आंखों का यूज हुआ उसके हिसाब से है ये। आंखें यूज नहीं हो रही है केव के अंदर, आंखें डिसअपियर मतलब विजन पावर डिसअपियर हो गया। और केव के अंदर नया रिक्वायरमेंट है कि भाई आंखों से तो दिखेगा नहीं, तो फील करने के लिए कुछ ना कुछ नया एक सेंसरी सिस्टम बॉडी में होना चाहिए। सेंसरी सिस्टम बॉडी के अंदर होगा तो उससे काम चलाएंगे तो नया सेंसरी सिस्टम डेवलप हो जाता है। ये हुआ यूज एंड डिसयूज का कॉन्सेप्ट। इसके ऊपर वापस मैं आपको लैंग्वेज समझाऊंगा इसकी कि लेमार्क ने ओरिजिनली क्या लिखा इसके ऊपर, वो बात करेंगे अपन। लेमार्क ने आर्ग्यू किया कि जो स्पीसीज होती हैं, लेमार्क ने ये आर्ग्यू किया कि जो स्पीसीज होती है वो एक दूसरे से डिफरेंट होती है। क्यों डिफरेंट होती है? क्योंकि उनकी अलग-अलग जरूरतें होती हैं। कोई अपनी आंखों का ज्यादा इस्तेमाल करेगा तो उसकी आंखें ज्यादा कॉम्प्लेक्स हो जाएगी। कोई जो है वो प्रीडेटर से बचने के लिए भागेगा, अपने लेग्स का ज्यादा इस्तेमाल करेगा तो लेग्स की मसल्स स्ट्रांग हो जाएगी। कोई ऐसा है जो पानी के अंदर जाके रहेगा तो उसकी बॉडी पानी के अकॉर्डिंग हो जाएगी। हर ऑर्गेनिज्म की अपनी अपनी नीड्स है, तो अपनी अपनी नीड्स के लिए हर ऑर्गेनिज्म का अलग रिक्वायरमेंट होगा, तो उसकी बॉडी अलग तरीके से चेंज होगी, डाइवर्सिटी आती है।
कैसे स्पीसीज एक दूसरे से डिफरेंट होती है? Because every species has its own needs and due to their needs they change differently. वो अलग-अलग तरीके से चेंज हो जाती है। ये है यूज एंड डिसयूज का कॉन्सेप्ट। नेक्स्ट देखिए, लास्ट में कंक्लूजन वाला पॉइंट है ये। आप इसे सॉफ्ट इनहेरिटेंस भी बोल सकते हो, आप इसे इनहेरिटेंस ऑफ एक्वायर्ड करेक्टर भी बोल सकते हो। लिखा है यहां पे कि लाइफ के दौरान जो भी हुआ, जैसे भी हुआ, किसी भी तरीके से कोई करेक्टर का डेवलपमेंट हुआ, वो करेक्टर अब रिप्रोडक्शन के थ्रू नेक्स्ट जनरेशन में चला जाता है। ऐसा ऐसा करके है कुछ तो इसमें लिखा हुआ। तो आपको ये पॉइंट तो समझ में आ ही गया ना कि एक्वायर्ड करेक्टर का इनहेरिटेंस क्या होता है। All that has been acquired, वो सारी चीजें जो एक्वायर की गई हैं, ट्रेस्ड और चेंज्ड, चाहे वो छोटी से छोटी हो, चाहे कोई भी चेंज हो, in the physiology of individual, individual की फिजियोलॉजी में ड्यूरिंग देयर लाइफ, उनकी लाइफ के दौरान, इंडिविजुअल्स की लाइफ के दौरान उनकी फिजियोलॉजी के अंदर वो सारी चीजें माइन्यूट से माइन्यूट भी जो एक्वायर की गई हैं, is conserved through the genesis reproduction. इस लाइन का मतलब समझो जिसको मैंने डबल लाइन किया है, conserved through the genesis reproduction मतलब कि जो चेंज आ गया है वो रिप्रोडक्शन के द्वारा आगे पास हो गया, इसलिए वो उस स्पीसीज में कंजर्व हो गया है। एक ऑर्गेनिज्म है जिसकी मसल्स ज्यादा डेवलप हो गई है, तो उसने रिप्रोडक्शन किया तो डेवलप्ड मसल्स उसके प्रोजेनी में भी चली गई, तो जो करेक्टर उस ऑर्गेनिज्म ने एक्वायर किया था वो करेक्टर कंजर्व हो गया। ये मतलब है इसका। The character is conserved through the genesis reproduction and transmitted to new individuals who are related to those who have undergone those changes, जो उन लोगों से संबंधित है जिनमें चेंजेस आए हैं। सिंपल है ये भी। आपको एग्जाम के अंदर लैंग्वेज समझने की बहुत जरूरत है, क्योंकि ये ऐसी चीजें हैं जो सीधी सीधी सिंपल लैंग्वेज में नहीं लिखी होती है। जितना अच्छे से लैंग्वेज समझोगे उतना फायदे में रहोगे। तो धीरे धीरे पढ़ें आप, आपको आराम से चीजें समझ में आएगी। एक ऑर्गेनिज्म जिराफ है, जिराफ को जरूरत हुई कि लंबी नेक होनी चाहिए, उन्होंने स्ट्रेच किया, लंबी नेक हो गई, तो मतलब करेक्टर एक्वायर हो गया। अब वो जिराफ रिप्रोडक्शन करेंगे, उनके प्रोजेनी में ऑलरेडी लंबी नेक आ जाएगी क्योंकि पेरेंट्स में है। तो जो करेक्टर पेरेंट्स में इवोल्व हुआ वो करेक्टर उन पेरेंट्स से रिलेटेड ऑर्गेनिज्म में पास हो गया, transmitted to the new individuals who are related to those who have acquired the character or who have undergone those changes. ये एक्वायर्ड करेक्टर का है। आप इन्हें दो तीन बार पढ़ोगे ना, कुछ भी नहीं है, बस खाली ये लगा लो कि आप एक एक लाइन की बातें हैं जिसको इलेबोरेट कर करके लिखा हुआ है, और लिखना जरूरी भी है, एग्जाम के अंदर आता है ये सब चीजें। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं अपन। लेमार्क ने दो नियम दिए, अभी अपन इसके ऊपर चर्चा कर चुके हैं, आगे और कर लेते हैं। लेमार्क ने जो दो रूल्स लिखे हैं अपने समझ के अकॉर्डिंग, वो दो रूल्स कौन से हैं पढ़ चुके हम। यूं मान लो कि हम 90% Lamarckism कंप्लीट कर चुके हैं, अब नया बहुत कम आएगा, सारी चीजें पुरानी है। First law is use and disuse, अभी अभी बात करी। अब ये जो यूज एंड डिसयूज का कॉन्सेप्ट है वो लेमार्क ने अपनी लैंग्वेज में कैसे समझाया, तो मैं आपको ये लैंग्वेज एकदम क्लियर कर देता हूं क्योंकि यही लैंग्वेज है वो आपको एग्जाम में भी मिल सकती है। धीरे धीरे पढ़ते हैं इसको। इन एवरी एनिमल, हर एनिमल के अंदर, ऐसे मानो कि आप ह्यूमन बीइंग की बात हो रही है एक बार, है ना, ह्यूमन बीइंग की। In every animal which has not passed the limit of its development, इसका मतलब, इसका मतलब कि वो एनिमल अभी भी अपने डेवलपमेंट की लिमिट को क्रॉस नहीं किया है, मतलब अभी भी उसका डेवलपमेंट पॉसिबल है। यानी छोटा बच्चा है, उस छोटे बच्चे का अभी भी डेवलपमेंट है पॉसिबल, उस बच्चे ने अभी अपने डेवलपमेंट की लिमिट को क्रॉस नहीं किया। एक बार वो एडल्ट हो जाएगा ना, मतलब उसके बॉडी के सारे ऑर्गन्स बन जाएंगे, उसके बाद में ये कॉन्सेप्ट काम नहीं करेगा। ये कॉन्सेप्ट कब काम करेगा? जब तक एक ऑर्गेनिज्म में अभी भी डेवलपमेंट बाकी है। सो, उसको कैसे लिखा? The animal which has not passed the limit of development. जो ऑर्गेनिज्म अभी भी डेवलप होना बाकी है, यदि वो ऑर्गेनिज्म मोर फ्रिक्वेंट, बार बार, कंटिन्यूअसली, लगातार किसी भी ऑर्गन का यूज करता है, तो वो ऑर्गन ग्रेजुअली मजबूत होता जाता है, डेवलप होता जाता है, बड़ा होता जाता है।
और ज्यादा पावर आती है उसकी लेंथ में of the time it has been so used, जब से वो यूज हो रहा है। चीज समझ में आई आपको? जितना ज्यादा यूज होगा वो ऑर्गन उतना ज्यादा मजबूत होगा, कॉम्प्लेक्स होगा, लेंथ में बढ़ेगा, साइज में बढ़ेगा, ये सारी बातें हैं। तो ऐसे एनिमल्स जिनमें अभी भी डेवलपमेंट होना बाकी है, उन एनिमल्स के अंदर बॉडी साइज में कोई भी ऑर्गन होगा वो ज्यादा यूज करने से ज्यादा बढ़ेगा। अब इसका उल्टा, while the permanent disuse of any organ, जिस ऑर्गन का परमानेंटली यूज होना बंद होगा वो वीकन्स, कमजोर हो जाएगा, डिटेरियोरेट्स, धीरे धीरे घटना चालू हो जाएगा, and progressively diminishes its functional activity, और उसका फंक्शनल एक्टिविटी, काम करने की क्षमता, काम करने की कैपेबिलिटी डेमिनिश, फिनिश हो जाएगी। इसको सिंपल पढ़ो, फिनिश। और ये तब तक चलेगा जब तक वो फाइनली डिसअपियर ना हो जाए। एकदम से सिंपल बात कही है, बिल्कुल कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है, बस आपको मन लगा करके ये पूरा पैराग्राफ रीड करने की जरूरत है। उसके अलावा इसमें कुछ ऐसा तो लिखा ही हुआ नहीं ना जो आपको समझ में ना आया हो। सो ये है first law use and disuse का। दूसरा देखो, चलिए पहले इसका एग्जाम्पल देख लेते हैं। ये जिराफ है। अब यहां पर मैं आपको एक चीज पे गौर करवाऊंगा, ध्यान से देखना। यंग एडल्ट्स लिए, यंग एडल्ट्स का मतलब हो गया कि अभी भी इनमें डेवलपमेंट बाकी है, not has crossed the limit of development. और इनकी नेक है वो देखो छोटी ले रखी है। अब ये डायग्राम जिस किताब से है उसमें ऐसे ही दे रखा है। और यही यंग एडल्ट्स, यहां देखो क्या लिखा है, जनरेशन वन, एक ही जनरेशन के अंदर इन्होंने अपनी नेक को स्ट्रेच किया तो इनकी नेक है वो लंबी हो गई। इसी बात पे मैं गौर करवाना चाह रहा हूं आपसे कि लेमार्क के अकॉर्डिंग एक ही जनरेशन के अंदर चेंज आ जाता है, इम्पॉसिबल। एक ही ऑर्गेनिज्म है वो खुद ही चेंज ले आता है। ये वाला तो बिल्कुल गलत है। बाकी कुछ हद तक कुछ एग्जाम्पल्स अपन लेंगे इनके जो दे रखे हैं। और नेक्स्ट जनरेशन होगी ना तो उसमें जो यंग एडल्ट्स होंगे उन्हीं की नेक लंबी रहेगी। जो पेरेंट्स हैं, जब पेरेंट्स यंग थे तब इनकी नेक शॉर्ट है, लेकिन जब प्रोजेनीज यंग है तो इनकी नेक है वो लॉन्ग है। इट मींस कि ज्यादा यूज किया और ये इनहेरिटेंस ऑफ एक्वायर्ड करेक्टर और हो गया।
यहां पर इस डायग्राम में दोनों चीजें समझ में आ गई, इनहेरिटेंस भी हो गया यहां पे और यूज एंड डिसयूज भी हो गया। यह है पहला लॉ जो Lamarck ने दिया। अब दूसरा सिंपल है, सॉफ्ट इनहेरिटेंस, एक्वायर्ड करेक्टर। ये मैंने आपको अभी बताया ही था, अच्छे से एक्सप्लेन कर दिया था। इस पैराग्राफ को पढ़ते हैं। ऑल द एक्विजिशन और लॉसेस, वो सारी की सारी चीजें जो प्राप्त की है या जो चीजें हट गई हैं, <coughs> कुछ भी हो, wrought by nature on individuals, जो नेचर द्वारा इंडिविजुअल्स के ऊपर अप्लाई की गई है, through the influence of the environment in which their race has long been placed. एक ऐसे एनवायरनमेंट के अंदर जिसमें एक स्पीसीज लंबे समय तक रही है, तो उस एनवायरनमेंट में कुछ नई जरूरतें आई और कुछ जरूरतें जो पहले से थी वो हट गई। जैसे अपन ने सिंपल अभी एग्जांपल क्या लिया था, गुफा वाला लिया था ना, कैव एनिमल्स का। जो एनिमल्स कैव के अंदर रहते हैं उन एनिमल्स में देखने की जरूरत हट गई कि अंधेरा है, दिखना तो है नहीं, तो विजन की जरूरत है वो तो हट गई, लेकिन उनको दूसरे सेंसरी ऑर्गन की जरूरत आ गई। तो जो चीज हट जाती है, जो चीज नहीं आ जाती है, and hence through the influence of the predominant use और permanent disuse of any organ, all these are preserved by reproduction. हर वो चीज रिप्रोडक्शन करके नेक्स्ट जनरेशन में पहुंचा दी जाती है, मतलब वो प्रिजर्व कर ली जाती है, बचा ली जाती है। Which arise provided that the acquired modifications are common to both sexes. दोनों मेल एंड फीमेल के अंदर एक्वायर्ड करेक्टर्स हैं वो कॉमन होते हैं, क्योंकि जब नेक्स्ट जनरेशन बनेगी तो हो सकता है आ, मेल प्रोजेनी बने, हो सकता है फीमेल प्रोजेनी भी बने, तो वो फीमेल प्रोजेनी में भी पहुंचाई जाएगी, वो मेल प्रोजेनी के अंदर भी पहुंचाई जाएगी। ये है यूज एंड डिसयूज का कॉन्सेप्ट। और इसका देखो एक एग्जाम्पल ले रखा है Lamarck ने। Lamarck ने कहा कि जो ब्लैक स्मिथ है, एक लोहार है जो लोहे के ऊपर हथौड़ी मारता रहता है सारा दिन, जो लोहे का काम करता है, वो लोहार अपने मसल्स का ज्यादा यूज करता है, इसलिए उसकी मसल्स है वो स्ट्रांग हो जाती है।
लेकिन यही रिप्रोडक्शन से नेक्स्ट जनरेशन में पहुंचा दी जाती है लेमार्क के अकॉर्डिंग, जो सही नहीं है। एक लोहार है, उसका बेटा भी स्ट्रॉन्ग मसल्स के साथ पैदा होगा या उसकी मसल्स भी स्ट्रांग होगी, वो इस बात पे डिपेंड करता है कि वो अपनी मसल्स का कितना यूज करता है। ऐसे कुछ करेक्टर्स हैं जहां यूज एंड डिसयूज अप्लाई होता है, लेकिन वो सिर्फ एक इंडिविजुअल के खुद के लाइफ तक ही होता है। ऐसा नहीं है कि वो हर जनरेशन में परमानेंट हो गया, बट लेमार्क के अकॉर्डिंग वो परमानेंट है। सो ब्लैक स्मिथ अपने मसल्स को स्ट्रॉन्ग कर लेता है और फिर जब वो रिप्रोडक्शन करता है पूरा, तो इसके सन्स हैं, मतलब इनके बेटे जो होंगे उनके अंदर भी स्ट्रॉन्ग मसल्स जाएगी। ये है यूज एंड डिसयूज का सिंपल सा कॉन्सेप्ट गिवन बाय लेमार्क। अब लेमार्क से पूछा गया कि बताओ स्पीसीज चेंज क्यों होती है। लेमार्क ने बहुत अच्छी बातें कही इसके बारे में भी। लेमार्क ने अपने जितने पॉइंट्स रखे हैं उनमें उन्होंने पूरी पूरी कोशिश करी है हर चीज को एक्सप्लेन करने की। अगर हम एक बार रिसेंट नॉलेज को साइड में रखें तो लेमार्क ऐसे लगेगा बिल्कुल सही है, ये तो चलो हमको आज पता है कि क्या चीज ज्यादा सही है क्या कम सही है, इसलिए हम बोल देते हैं कि भाई लेमार्क वाली बात है वो कम सही है। लेकिन यदि हम बात करें लेमार्क तक के टाइम की, तो आप सोचो लेमार्क के अकॉर्डिंग तो हम हर चीज को जस्टिफाई कर पा रहे हैं। लेमार्क से पूछा कि भाई स्पीसीज चेंज क्यों होती है, बहुत बढ़िया बहुत सुंदर जवाब दिया इन्होंने। The principal mechanism was an internal force. सबसे मेन चीज है चेंज होने के पीछे इंटरनल फोर्स। अब वो इंटरनल फोर्स कैसे काम करता है, उसके दो तरीके हैं। पहला तरीका, जरूरत है वास्तव में या ऐसे ही बैठे-बैठे मन में आ गई। वास्तव में जरूरत है इन द सेंस कि ऑर्गेनिज्म या तो खुद नए हैबिटाट में चला जाता है और नए हैबिटाट के अकॉर्डिंग उसको नई जरूरतें आ जाती है, या उसका हैबिटाट चेंज हो जाता है तो जरूरतें आ जाती है। और एक दूसरा है, बैठे-बैठे ऐसे ही मन में आ गया कि भाई मेरे तो विंग्स आ जाने चाहिए या मैं तो स्पाइडरमैन बन जाना चाहिए। तो ऐसे टाइप के चेंजेस इंटरनल फोर्स से होते हैं अकॉर्डिंग टू लेमार्क। तो लेमार्क को जब यह पूछा गया कि बताओ स्पीसीज कैसे चेंज होती है, तो लेमार्क का पहला और मेन आंसर था इंटरनल फोर्स के कारण। लेमार्क ने कहा कि एक ऑर्गेनिज्म के अंदर ए सॉर्ट ऑफ एक टाइप का अननोन मैकेनिज्म होता है, जिसे विल पावर कह दो या नर्वस फ्लूइड कह दो।
और वो उस ऑर्गेनिज्म को मजबूर करता है कि वो ऑर्गेनिज्म अपने से थोड़े से डिफरेंट प्रोजेनी बनाए। अब हमको तो यह पता है कि पेरेंट्स जब सेक्सुअल रिप्रोडक्शन करेंगे तो उनके गैमेट्स बनेंगे मियोसिस से, मियोसिस से गैमेट्स बनेंगे तो वेरिएशन आएंगे, तो जो प्रोजेनी बनेंगे वो पेरेंट्स से स्लाइटली डिफरेंट होंगे। क्यों? क्योंकि उसके पीछे रीजन है sexual reproduction, meiosis, gamete formation. लेकिन Lamarck ने क्या कहा कि हर ऑर्गेनिज्म के अंदर कुछ एक अननोन टाइप की मैकेनिज्म होती है, एक विल पावर होती है, एक नर्वस फ्लूइड होता है, और वो विल पावर या नर्वस फ्लूइड उस ऑर्गेनिज्म से थोड़े से डिफरेंट प्रोजेनीज प्रोड्यूस करवाता है, such that when the changes had accumulated over many generation, और जब हर जनरेशन पे ये चेंजेस आते जाएंगे तो एक समय ऐसा आएगा कि ट्रांसफॉर्म हो जाएगी ऑर्गेनिज्म, मतलब स्पीसीज दूसरी के अंदर। एक चीज समझाता हूं आपको, जैसे सपोज ये जनरेशन वन है, ठीक है, इस जनरेशन वन के पेरेंट्स हैं, इन्होंने थोड़े थोड़े डिफरेंट प्रोजेनी प्रोड्यूस किए, जनरेशन टू बनाई, जनरेशन टू ने थोड़े से डिफरेंट प्रोजेनी प्रोड्यूस किए, जनरेशन थ्री बनाई, फिर उसके बाद ऐसे ही थोड़े डिफरेंट प्रोजेनी और थोड़े डिफरेंट प्रोजेनी और थोड़े डिफरेंट प्रोजेनी और थोड़े डिफरेंट प्रोजेनी और थोड़े डिफरेंट प्रोजेनी, ऐसे करते करते बहुत समय तक different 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 progenies बनते गए। तो जब यहां से लेकर के यहां तक का हम टाइम या चेंजेस देखते हैं तो काफी ज्यादा चेंजेस आ चुके होते हैं। हर बार थोड़े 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 चेंज आएंगे। देखो लिखा हुआ है कि when the changes had accumulated over many generation, जब चेंजेस कई जनरेशन तक इकट्ठे होते जाते हैं तो ये चेंजेस हैं वो इतने ज्यादा हो जाते हैं कि जो फर्स्ट जनरेशन है और ये जो जनरेशन है ये इतनी डिफरेंट है कि अब स्पीसीज ही नहीं बन चुकी है, ट्रांसफॉर्मेशन हो चुका है। ये बात है फर्स्ट लॉ के अकॉर्डिंग या फर्स्ट प्रिंसिपल मैकेनिज्म के अकॉर्डिंग। दूसरा, Lamarck ने क्या जस्टिफाई किया? Lamarck ने जो सेकंड बात बोली जो कि पॉसिबली कम इंपॉर्टेंट है उनके according, mechanism is the one he is now remembered for the inheritance of acquired character.
स्पीसीज क्यों चेंज होती है? इंटरनल फोर्स की वजह से, और दूसरा एक्वायर्ड करेक्टर जो आ गया वो अगली जनरेशन में जाता है, इसकी वजह से चेंज होती है। लेमार्क ने सजेस्ट किया कि एक species could be transformed if these individually acquired modifications were inherited by individuals offspring. <coughs> तभी ट्रांसफॉर्म होगी जब characters pass on pass on pass on होते जाएंगे। तो फाइनली उस स्पीसीज के बहुत सारी जनरेशन के बाद में ऐसी जनरेशन बनेगी जिसमें सारे करेक्टर्स एक्यूमुलेट हो गए हैं। Now it is totally a different species. ये है लेमार्क का सेकेंड रीजन जो एक्सप्लेन करता है कि स्पीसीज क्यों इवॉल्व होती है या क्यों चेंज होती है। अब एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट पे ध्यान देना, आपको नोट डाल के लिखनी है बात। लेमार्क है वो पहले इंसान नहीं है जिन्होंने एक्वायर्ड करेक्टर की बात करी है। हमने एंशिएंट थ्योरी पढ़ी, प्री मॉडर्न थ्योरी पढ़ी और मॉडर्न थ्योरी पढ़ी है। जिन्होंने नहीं पढ़ी है वो पीछे वाले वीडियो देखो और पढ़ो पहले, बाद में ये चीजें समझ में आएगी। उनमें भी हमने कई जगह पे एक्वायर्ड करेक्टर की इनहेरिटेंस ऐसा सब बात किया हुआ है, राइट। तो लेमार्क ने इनहेरिटेंस ऑफ एक्वायर्ड करेक्टर की बात करी है, ये पहले इंसान नहीं थे। इनसे पहले तो एरिस्टोटल के गुरुजी प्लेटो, उन्होंने ही बात कर ली ऐसी। सो, ये वाला पॉइंट आपको बस दिमाग में क्लियर रखना है। हालांकि एग्जाम के अंदर ऐसे थोड़ी आएगा कि who among the following first talked about और discussed about the inheritance of acquired character, ये चीज नहीं आने वाली है, पर आपको पता होना चाहिए कि Lamarck was not the first person who discussed about the inheritance of acquired character. चलिए नेक्स्ट और कुछ बातें करते हैं, ऐसे एग्जाम्पल्स जो Lamarckism को सपोर्ट करते हैं। देखो अगर हम चाहें तो बायोलॉजी के हर एग्जाम्पल को लेमार्क के अकॉर्डिंग जस्टिफाई कर सकते हैं। जैसे जिराफ है, उनको लंबी नेक की जरूरत पड़ी, लंबी नेक बन गई। जैसे सांप है, स्नैक है, उनको लिम्ब्स की जरूरत नहीं थी तो उनके लिम्ब्स हट गए। जैसे कि मैन है, उसको दो पैरों पे चलने की जरूरत पड़ी तो मैन दो पैरों पे चलने लग गया। जैसे कि एक्वाटिक बर्ड्स है, उनको तैरने के लिए अपने फिंगर्स के बीच में गैप नहीं चाहिए था, मेम्ब्रेन चाहिए थी, तो मेम्ब्रेन की फॉर्मेशन हो गया। चाहे तो हर एक एग्जाम्पल को लेमार्क के अकॉर्डिंग एक्सप्लेन कर सकते हैं। देख जिराफ वाला तो आपको पता ही है, अब ये देखो एक्वाटिक बर्ड वाला। एक एक्वाटिक बर्ड है, इसको यदि पानी में रहना है तो इसके लेग्स ऐसे होने चाहिए, फ्लिपर्स के जैसे।
ताकि ये आसानी से अंदर ही अंदर पानी में तैर सके। समझ में आ रहा है ये चीज? तो ये Lamarckism को कैसे फेवर कर रही है? ये बर्ड स्पीसीज पहली बार पानी में गई होगी, पानी पे जाने, पानी के अंदर जाने के बाद पता चला ओहो यहां तो हमें ऐसे पार नहीं पड़ेगी, हमको तो तैरना पड़ेगा, तो पैर हिलाने के लिए फ्लिपर की जरूरत है, चेंज हो गया। दूसरा करेक्टर देखो, फ्लैट फिशेस। जो फिशेस डीप ओशन में रहती है वहां पर कुछ और जरूरतें हैं। जैसे यहां के एग्जाम्पल से दो चीजें आपको समझ में आ जाएंगी। पहली, आप सोचिए कि जैसे ये हाथ है, अगर ऐसी बॉडी होगी तो इस बॉडी के ऊपर वाटर प्रेशर गिरेगा, और वाटर प्रेशर गिरेगा तो इतना सरफेस एरिया है, इसके ऊपर ज्यादा प्रेशर लगेगा। तो प्रेशर कम करने के लिए क्या करना चाहिए? बॉडी फ्लैट हो जानी चाहिए ऐसी। अब इतना सा सरफेस एरिया है, उसके ऊपर प्रेशर गिरेगा। एक चीज तो यह है इनके अंदर, जो डीप ओशन के अंदर फिशेज रहती हैं उनकी बॉडी ऐसे वाली फ्लैट हो गई ताकि उनके ऊपर वाटर प्रेशर कम पड़े। ऐसे होती ज्यादा प्रेशर पड़ता, ऐसी है कम प्रेशर पड़ेगा। ये चीज क्लियर है। उसके बाद में दूसरा पॉइंट, आप एक बार अपना एग्जाम्पल लो ह्यूमन का। हमारी आंखें देखो कहां पर प्रेजेंट है, दोनों आंखें एकदम फेस के ऊपर एक साथ प्रेजेंट है और हम एक विजन देख पाते हैं इन आंखों से, राइट। अब सोचो कि हमारी बॉडी फ्लैट हो जाए तो यहां पर दो आंखें कैसे होंगी? एक आंख इधर हो जानी चाहिए, एक आंख इधर हो जानी चाहिए। अभी तो हमारी बॉडी ऐसी है कि हमारी आंखों से हमें बहुत दूर का एक एरिया कवर हो जाता है, लेकिन यदि हमारी बॉडी ऐसी हो जाए एकदम फ्लैट, तो हमको इधर भी देखने की जरूरत पड़ेगी और उधर भी देखने की जरूरत पड़ेगी। इसलिए आंखें फ्लैट पोजीशन से हटके साइड वाली लेटरल पोजीशंस पे आ गई। आप देखिए, एक आंख तो ये है इस साइड और इसके अपोजिट साइड दूसरी आंख और है। आपको यहाँ पे छोटे-छोटे ये कुछ पॉइंट्स दिखाई दे रहे होंगे, ये आंखें नहीं है भाई, ठीक है ना, ध्यान रखना, ये आंखें नहीं है, ये ऐसे ही कुछ तो होगा, होगा पर ये आंख नहीं है। एक आंख इस तरफ है और दूसरी आंख इस तरफ है। तो ये एक और एग्जाम्पल है जो Lamarckism को फेवर करता है। नेक्स्ट देखो, वेडिंग बर्ड्स। वेडिंग बर्ड्स का मतलब क्या होता है? चलो डायग्राम दिखा देता हूं आपको, इजीली समझ में आ जाएगा। क्या समझ में आ रहा है इस डायग्राम के अंदर?
ये बर्ड्स ऐसे वाले हैं कि ये पानी में जाके अपना फूड सर्च करते हैं। इसकी चोंच के अंदर एक फिश दबी हुई है, आपको शायद क्लियरली नहीं दिख रही होगी। ये पानी में जाएंगे और अपना फूड सर्च करेंगे पानी के अंदर। तो क्या होना चाहिए, इनके पैर लंबे हो जाने चाहिए, क्योंकि इनके पैर लंबे होंगे तो इनकी बॉडी पानी के अंदर भीगने से बच जाएगी, वरना तो इनकी बॉडी पानी में भीग जाएगी। तो वेडिंग बर्ड्स जो होते हैं उनकी बॉडी पानी में भीगने से इसलिए बच जाती है क्योंकि उनके पैर लंबे हो गए। इनको जरूरत थी कि पानी में जाके फूड सर्च करना है तो बॉडी को पानी की सरफेस से थोड़ा ऊपर रखना है। ये Lamarckism का अच्छा खासा एग्जाम्पल है। चीजें समझ में आ रही है आपको? तो ये हुआ हमारे पास में Lamarck एंड Lamarckism के बारे में। अब अपन बात करते हैं Criticism of Lamarck. बस सिंपल सिंपल थोड़ी सी बातें हैं। बहुत सारे लोगों ने Lamarck को क्रिटिसाइज किया। लास्ट में हम एक लाइन पढ़ेंगे जो एक बहुत अच्छी किताब से ली है मैंने। इसका सबसे पहला एग्जाम्पल तो यही आएगा कि ऑर्गेनिजम्स में कोई वाइटल फोर्स नहीं होता है जिसके कारण वो अपना मनचाहा करेक्टर डेवलप कर सके। और यदि ऐसा होने लग जाए तो आप सोचो कि ह्यूमन स्पीसीज है वो खुद ही अपने आप को तबाह कर लेगी, क्योंकि हर कोई सुपर पावर्स चाहता है। इसलिए there is no vital force in the organism which can increase their body parts, कोई सा भी ऐसा नहीं है। दूसरा Criticism, एक एनिमल है उसकी डिजायर से नया ऑर्गेनिज्म बनता है, it is not true. Desire से नहीं बनता ना, वरना तो हम कब के ही बहुत सारे ऑर्गन्स डेवलप कर चुके होते हैं। तीसरा पॉइंट देखो, यूज एंड डिसयूज वाला जो कॉन्सेप्ट है वो एक पर्टिकुलर ऑर्गेनिज्म की लाइफ तक तो शायद ट्रू हो सकता है, पर वो कॉन्सेप्ट नेक्स्ट जनरेशन में ट्रू नहीं होगा। क्यों? क्योंकि जो ब्लैक स्मिथ वाला एग्जाम्पल लिया, एक लोहार, उसकी मसल्स स्ट्रांग हो गई क्योंकि उसने मेहनत करी है, लेकिन उसके बेटे की मसल्स हैं वो भी उतनी मजबूत होगी, नॉट पॉसिबल। सो इस कारण से ये यूज एंड डिसयूज वाला कॉन्सेप्ट है वो एक लाइफ तक तो हो सकता है सही हो, ज्यादा आगे तक सही नहीं रहता है। एक और चीज, एक फर्स्ट वाला जो अपन ने पढ़ा था कि 1800 से लेके 1830 तक के टाइम ड्यूरेशन में Lamarck ने कहा था कि बॉडी ऑर्गन्स का वॉल्यूम बढ़ता है, वो वाली बात। बॉडी ऑर्गन्स का वॉल्यूम हर बार बढ़ना चाहिए क्या? नहीं। क्यों? क्योंकि एवोल्यूशन दो टाइप का होता है।
ब्रॉडली अगर मैं बात करूं तो एवोल्यूशन दो टाइप का होता है। पहला ये है प्रोग्रेसिव एवोल्यूशन और दूसरा जो है वो है रेट्रोग्रेसिव एवोल्यूशन। जैसे प्रोग्रेसिव का मतलब होता है सिंपल से कॉम्प्लेक्स, सिंपल चीजों से कॉम्प्लेक्स बनना, और रेट्रोग्रेसिव का मतलब होता है कॉम्प्लेक्स टू सिंपल, कॉम्प्लेक्स चीजों में रिडक्शन आना और सिंपल चीजें बन जाना। अब क्या चीज यहां पर अपने को समझनी है, एक छोटा सा एग्जांपल लेता हूं जिसमें दोनों चीजें आ जाएंगे। प्लांट का एवोल्यूशन देखो एक बार आप। सबसे पहले एल्गी आए, ठीक है जी, उसके बाद में ब्रायोफाइट्स आए, उसके बाद में टेरिडोफाइट्स आए, उसके बाद में जिम्नोस्पर्म आए, उसके बाद में डाइकोट्स आए और लास्ट में मोनोकोट्स आए। मोनोकोट्स में ग्रासेस की बात अपन करेंगे, ग्रासेस, ठीक है, मोनोकोट्स या ग्रासेस। एक बार मैं ये समझा देता हूं, इतना पता है आप लोगों को थोड़ा सा। अब यदि आप एल्गी से लेकर के ग्रासेस तक का पैटर्न देखें तो आपको दो चीजें समझ में आएगी। कौन कौन सी? आप जरा बॉडी साइज की बात करो, बॉडी साइज, एल्गी छोटे, ब्रायोफाइटा बड़े, टेरिडोफाइटा और बड़े, जिम्नोस्पर्म और बड़े, डाइकोट थोड़े छोटे, ग्रासेस थोड़ी और छोटी। बॉडी साइज बढ़ भी रही है, घट भी रही है। इनके सेक्स ऑर्गन की साइज की बात करो, एल्गी के अंदर सेक्स ऑर्गन सिंपल एल्गी में तो होते ही नहीं है। फिर सेक्स ऑर्गन आए एल्गी में यूनिसेलुलर है, एक सेल के बस। ब्रायोफाइटा में थोड़े बड़े, टेरिडोफाइटा में थोड़े और बड़े, जिम्नोस्पर्म के अंदर और बड़े साइज के ओव्यूल्स, डाइकोट्स के अंदर छोटे, ग्रासेस के फ्लावर्स देखो और उनके सेक्स ऑर्गन्स की तो बात ही क्या करनी फिर।
तो इसका मतलब ये हुआ कि एवोल्यूशन दोनों डायरेक्शन के अंदर प्रोसीड होता है, चाहे आप कॉम्प्लेक्स से सिंपल चले जाओ या सिंपल से कॉम्प्लेक्स चले जाओ। तो जो ये वाला पॉइंट था ना Lamarck का कि भाई टाइम के साथ में बॉडी के ऑर्गन्स की, सभी ऑर्गन्स की वॉल्यूम बढ़ती है, <clears throat> ये वाला पॉइंट बहुत ज़्यादा सही नहीं है। कुछ सही भी है, कुछ ये सही भी नहीं है। तो कुल मिलाकर के ये भी एक क्रिटिसिज्म का पॉइंट है। अब उसके बाद में विजमैन का एक एक्सपेरिमेंट था, यदि आपको याद हो तो। विजमैन ने चूहे लिए और चूहे लेकर के इनकी टेल को कट कर दिया। एम्प्यूटेशन एक टर्म लिखा हुआ है, एम्प्यूटेशन का मतलब होता है removing a body organ, removing a body organ, कोई बॉडी ऑर्गन को हटाना, इसे रिमूविंग ए बॉडी ऑर्गन कहते हैं, एम्प्यूटेशन बोलते हैं। अब देखो ये जो मैंने डायग्राम लिया है ना, ये एक रिसर्च पेपर से लिया है, इसमें उन्नीस जनरेशन लिखी हुई है, नाइनटीन जनरेशन, किताब के अंदर बाईस जनरेशन भी लिखी हुई है। अब कोई फर्क नहीं पड़ता अपने को, अपने को ये तो कोई पूछने वाला है नहीं कि विजमैन ने कितने जनरेशन तक ऐसा किया, पर आपको बस जो कॉन्सेप्ट है वो पता होना चाहिए। विजमैन ने मेल फीमेल चूहे लिए, उनकी पूंछ को काट दिया। अब पूंछ कट गई तो वो टेललेस बन गए, ये है टेललेस, तो ये एक करेक्टर हो गया ना टेललेस होने का। विजमैन ने कहा कि मैं इन चूहों के एनवायरमेंट का एक बायोटिक फैक्टर हूं, बायोटिक फैक्टर है वो, तो मैं इनको एक करेक्टर दे रहा हूं टेललेस होने का। पर जब नेक्स्ट जनरेशन के अंदर चूहे पैदा होते हैं तो उनकी पूंछ में कोई चेंज ही नहीं आता, नॉर्मल साइज जितनी होती है उतनी होती है और पूंछ प्रेजेंट होती है। उन्नीस या बाईस जनरेशन तक वो कट कट करते गए, हर बार जो नए प्रोजेनी पैदा हुए वो सारे के सारे पूंछ के साथ पैदा हुए और वो सारे के सारे जो हैं वो सेम लेंथ की पूंछ के साथ पैदा हुए। तो इसका मतलब जो एक्वायर्ड करेक्टर है उसका इनहेरिटेंस नहीं होता। और विजमैन ने ये भी तो कहा था कि जर्म प्लाज्म एंड सोमेटोप्लाज्म होता है, जर्म प्लाज्म है उसमें चेंजेस आएंगे तभी आगे पास होंगे, सोमेटोप्लाज्म वाले नहीं होंगे। सो ये एक विजमैन का एक्सपेरिमेंट है, हमने विजमैन का थ्योरी है वो लास्ट लेक्चर के अंदर पढ़ा था, आप वहां से कंसल्ट करें, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, एक और वैज्ञानिक थे प्याने। प्याने ने क्या किया, ड्रोसोफिला को 69 जनरेशंस तक अंधेरे में रखा।
क्योंकि Lamarck ने एक बात कही थी कि जिस ऑर्गन का ज्यादा यूज होगा वो ज्यादा कॉम्प्लेक्स होगा और जिसका यूज नहीं होगा वो धीरे धीरे डिसअपियर हो जाएगा। तो प्याने ने क्या किया, ड्रोसोफिला को अंधेरे में रखा, अंधेरे में रखा तो फिर आंखों का यूज तो कर नहीं पाए वो ड्रोसोफिला, तो उनकी आई साइट है वो या तो छोटी हो जानी चाहिए या आंखें डिसअपियर हो जानी चाहिए, ऐसा कुछ होना चाहिए ना। पर हो रहा है क्या? नहीं हो रहा है। 69 जनरेशंस के बाद में भी there is no reduction in the size और साइट ऑफ आईज। ना तो आई साइट में कोई प्रॉब्लम आई, ना साइज में कोई प्रॉब्लम, मतलब कुछ भी कम नहीं हुआ। सो ये भी Lamarck का एक बड़ा क्रिटिसिज्म। एक और अपन एग्जाम्पल ले सकते हैं इंडिया के अंदर, और आजकल तो ऑलमोस्ट सब जगह पे, पर इंडिया में खास ये कल्चर है कि लड़कियों के कान और नाक में छेद किया जाता है ज्वेलरी पहनने के लिए। आप सोचो कि ये वाला प्रचलन तो कितने जनरेशन से चलता आ रहा है। <coughs> राजा महाराजा के टाइम थे बहुत पुराने, तब से ये प्रचलन है कि लड़कियों के कान में छेद किया जाता है, लड़कों को भी कई बार, और नाक में छेद किया जाता है ज्वेलरी पहनने के लिए। पर हर बार जब भी किसी गर्ल का बर्थ होता है, एक लड़की पैदा होती है, तो आज तक तो कोई ऐसा एविडेंस हमको देखने को नहीं मिला जिसके कान में पहले से होल हो, राइट। इसका मतलब एक्वायर्ड करेक्टर का इनहेरिटेंस नहीं है, मदर है उसके पास एक करेक्टर है बोरिंग का, पर नेक्स्ट जनरेशन में तो नहीं जा रहा ये करेक्टर। और एक और है आयरन शूज ऑफ चाइनीज। ये देखो एक अजीब ही इनका चलता रहता है। चाइनीज कल्चर के अंदर क्या होता है कि जब कोई बच्ची पैदा होती है तो उसको लोहे के जूते पहनाए जाते हैं। लोहे के जूते पहनाने से उसके पैर छोटे रह जाते हैं और उस जूते की एक शेप होती है ऐसे नुकीली, आगे से मतलब नैरो और पीछे से इस तरीके की, तो वो शेप है वो सुंदर मानी जाती है उनके कल्चर में। ये ऐसे शेप का पैर होगा तो वो बहुत ज्यादा सुंदर होगा। तो जब भी कोई लड़की पैदा होती है तो उसको छोटे एज से ही आयरन के जूते पहनाए जाते हैं, तो उस बच्ची का पैर है वो उसी शेप का हो जाता है और छोटा रह जाता है। पर फिर भी जब नई बच्ची पैदा होती है तो उसका पैर तो नॉर्मल होता है। सो ये करेक्टर का आगे इनहेरिटेंस नहीं हो रहा है, ये क्रिटिसिज्म की बात हो गई। अब लास्ट लाइन जो मैं आपको बोल रहा था, Lamarck के आइडिया कि एवोल्यूशन कैसे होता है गलत थे।
लेकिन वो डिजर्व करते हैं क्रेडिट के लिए कि he was the first to advance a coherent and testable theory of evolution. वो पहले इंसान थे जिन्होंने एवोल्यूशन की थ्योरी दी थी। भले ही सारी चीजें गलत हैं पर उनको क्रेडिट जाना चाहिए। इसीलिए आप देख लीजिए कभी भी एवोल्यूशन पढ़ा जाता है तो Lamarckism को जरूर से पढ़ते ही पढ़ते हैं। ये है हमारे पास में Lamarck & Lamarckism. आज के लेक्चर में हम इतना ही पढ़ेंगे, नियो Lamarckism हम नेक्स्ट लेक्चर में पढ़ेंगे। तब तक आपको क्या करना है, आपको अपनी क्यूरीज है वो व्हाट्सअप करनी है, और आप ये लेक्चर भी सबके साथ शेयर कर दें तो ज़्यादा सही रहेगा। बाकी आप जरूर देखें ये लेक्चर्स को। थैंक यू सो मच, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में बहुत जल्दी।